हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। PUBLIC CARRIER यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं विनोद एक बार फिर से आप लोगों का मोस्ट वेलकम करता हूं आपके अपने इसी यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, टॉप 50 हिंदी से टॉप के 50 सवाल, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से आयोग वह कौन सा है? आयोग वह अर्थात जिसे हिंदी में अयोग्य कहा गया है। आयोग वाह की संख्या कितनी होती है? तो आयोग वाह की संख्या होती है आपसे पूछे दो, ठीक है। एक होती है ये वाली जिसे हम नाम देते हैं अनुस्वार। क्या नाम देते हैं? अनुस्वार नाम देते हैं। दूसरा दोस्त, दूसरी होती है ये वाली जिसे हम लोग विसर्ग नाम देते हैं। तो यहाँ आप लोगों से पूछा है निम्नलिखित में से आयोग वह कौन सा है? तो अल्पप्राण नहीं जी, संयुक्त व्यंजन नहीं जी, महाप्राण नहीं जी। अब इनमें से कौन सा है? विसर्ग, है ना, याद रखना। विसर्ग को कैसे लिखा जाता है? ये वाला, है ना, जैसे कि अतः लिखते हैं हम लोग, दुख लिखते हैं, दुख है जो लिखा जाता है इस प्रकार से, ठीक है ना, जिसके पीछे दो बिंदी रहती है। आगे देखते हैं, किस क्रमांक में ई स्वर का सही उच्चारण स्थान है? ई स्वर यानी कि छोटी ई है और बड़ी ई, ये दोनों किसमें आती हैं? तो भाई मैंने आपको एक ट्रिक याद रखाई थी, क्या चम्मच लगी तालू में आवाज़ आई तो यस आई, तो ई ई दोनों आते हैं, पूरा का पूरा च वर्ग, च छ, इसके साथ साथ में जय, जय के साथ में झ और ये वाला अइया, और इसके साथ साथ में ये और स, ये सभी तालव्य में आते हैं। तो चम्मच लगी तालू में आवाज़ आई तो ई ई दोनों और च छ जय झ अइया और ये और स इत्यादि आते हैं, याद रखना। आगे बढ़ते हैं, छत्रक किसके योग से बना हुआ है? ये जो छत्रक है ये किस किस के योग से बना हुआ है? आपसे पूछ सकता है हिंदी शब्दकोश के अनुसार छत्रक वर्ण किस वर्ण के बाद आता है? तो आंसर है क के बाद में। अभी जो छत्रक बना हुआ है ये बना हुआ है, इसमें आधा क है प्लस षटकोण वाला स मिला हुआ है, तो छत्रक बना हुआ है। विकल्प जो दूसरा दे रखा है ये बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? दंत्य, दांत, तख्ती लगी थी दांत में, तख्ती लगी थी दांत में, यानी पूरा का पूरा तय वर्ग। अब तय, थ, द, ध और न ये होते हैं, इसमें कोई स्वर नहीं आता, तय थ द ध न। अब यहाँ उच्चारण की दृष्टि से देखें तो न भी आता है दंत्य में, तय भी आता है और द भी आता है, ये ट नहीं आता। ये ट कौन से वर्ग में आता है? तो दोस्त ये मूर्धा से वॉइस निकलती है, मूर्धन्य में आता है। मूर्धन्य में ऋषि स्वर आता है, पूरा का पूरा ट वर्ग आता है, याद रखना।
आगे बढ़ते हैं, ज्ञानी वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? गै से ज्ञानी। आपसे पूछ सकता है शब्दकोश में ज्ञानी वर्ण किस वर्ण के बाद आता है, तो ये जय के बाद में आता है, जय के बाद में। अभी जो ज्ञानी है किस किस के मेल से, इसमें आधा तो जय है प्लस अय्या है, इसके मेल से बना हुआ है ज्ञानी। तो यहाँ ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल दोस्त राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर छह की तरफ। यदि नीचे का होठ पूरी तरीके से काट दिया जाए तो किस ध्वनि के उच्चारण में कठिनाई होगी? इंपॉर्टेंट कर लेना। नीचे वाला होठ ही काट दिया जाए तो फिर ओष्ठ वर्ण को कैसे बोलोगे? अगर नीचे का होठ काट दिया जाए, है ना, तो ओष्ठ कौन कौन सा है? तो देखिए दो तो स्वर आते हैं ओष्ठ में, दोनों ये स्वर पूरा का पूरा प वर्ग, प, फ, ब, भ और मैं, ये ओष्ठ में आते हैं। अगर नीचे का होठ कट जाएगा तो ओष्ठ वर्ण नहीं बोला जाएगा। फिर अभी जो ल है यहाँ, इसे पार्श्विक व्यंजन बोलते हैं, ध नहीं हो सकता, ख नहीं हो सकता। ये जो ब भट्टी है, इस ब को बोलने में समस्या हो जाएगी क्योंकि ये जो ब है यही ओष्ठ की कैटेगरी में आ रहा है। अगला देखिए, शब्दकोश में श्रद्धा शब्द किस शब्द के पहले आएगा? श्रद्धा किस शब्द के पहले आएगा? सवाल नंबर सात इंपॉर्टेंट है। तो ये आएगा श्रेय श्रमिक के पहले, है ना भाई। और तो सब अलग हो गए, ये देखो, है ना, इसमें भी श्रेय श्राव है और इसमें भी श्रेय श्राव है, इसी से आप लोग कंबाइन कर लीजिएगा। किस क्रमांक में अघोष व्यंजन है? अघोष व्यंजन की पहचान क्या है? इसमें पहला और दूसरा, प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा व्यंजन प्लस तीनों प्रकार की सलजम, षटकोण और सपेरा। अघोष की संख्या पूछे तो संख्या होती है तेरह, है ना, याद रखना। अच्छा, तो इसमें देखिए तीनों प्रकार की सह आती है, तो यहाँ पहले वाले ऑप्शन को चुन सकते हैं। ये देखो आपकी ये आ गई, दोनों सह इसी में, तो ये अघोष व्यंजन की कैटेगरी में आते हैं। ये रे ले वे, इनको हम लोग अंत्यस्थ व्यंजन की कैटेगरी में रखते हैं। आगे बढ़ते हैं, किस व्यंजन के उच्चारण में जिह्वा तालु से नहीं टकराती? जिह्वा तालु तालु से नहीं टकराती तो फिर कौन सा व्यंजन है? तो याद रखना वो व्यंजन हो जाएगा जहां जिह्वा तालु से नहीं टकराती हो, अर्थात तालव्य व्यंजन ना हो। तो ऐसे में कौन सा व्यंजन हो जाएगा? ये रहा घ, क्योंकि जो घ है ये कौन सा व्यंजन है? ये कंठे व्यंजन है, कंठे यानी जहां गले से आवाज आती हो, पूरा का पूरा क वर्ग, क ख ग घ और एक आती है ये वाली ण, है ना, ये क वर्ग में आती है। इसके साथ साथ में दोनों स्वर आते हैं क, क वर्ग में ए और आ, याद रखना। इसके साथ साथ में है भी इसे ही कैटेगरी में रखा जाता है को भी। अब क ख, अब देखिए ये तालव्य में आता है, चम्मच लगी तालु में, यस है ना, ये और से यस लगी, याद रखो। आगे बढ़ते सवाल नंबर दस, किस क्रमांक में अंत्यस्थ व्यंजन है? अंत्यस्थ व्यंजन जिनको बोलने में अंदर के स्थान से वॉइस निकलती हो, तो ये य, रे, ले और वे, यानी लव की जो फीलिंग है वो अंदर से आती है, तो अंत्यस्थ व्यंजन याद रखोगे। ये और वे हो जाएगा बिल्कुल इस सवाल में राइट आंसर। दस नंबर में D option is the right.
अगला सवाल करते हैं, सवाल नंबर ग्यारह, किस क्रमांक में आघोष व्यंजन है? आघोष की अभी पहचान बताइए, प्रत्येक वर्ग का पहला व्यंजन और दूसरा व्यंजन। आघोष की संख्या बताई थी तेरह, इसके साथ साथ में संयम, षटकोण और सपेरा बताया था, है हलकारा आपका सघोष में जाता है। आघोष व्यंजन उनको कहते हैं जिनको बोलने में हमारी जो स्वर तंत्रियां हैं उनमें है ना वाइब्रेट या नाद अर्थात गूंज ना हो। तो फिर कौन सा है? तय थे। अब यहाँ आपको पहले ऑप्शन पे विचार करना है कि सर पहला ही ऑप्शन है ये, तो पहला देखिए तय और थ, ये पहला दूसरा है ना, प्रत्येक वर्ग का ये तय वर्ग का पहला और दूसरा व्यंजन है, तो इस प्रकार से यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, संयुक्त व्यंजन किस क्रमांक में है? संयुक्त व्यंजन जो दो व्यंजनों के मेल से बने, तो देखिए संयुक्त व्यंजन में होता है आपका कौन कौन सा, ये आपका पहला व्यंजन होता है छत्रक, दूसरा व्यंजन होता है त्रिशूल, तीसरा ज्ञानी और चौथा होता है श्रेयसराब। ये चार व्यंजन होते हैं, छत्रक, त्रिशूल, ज्ञानी और श्रेयसराब। अब इनमें से देखो ढ, ये उत्क्षिप्त व्यंजन है, ये क-, जो आपका है ये कंठ है, ये तालु और ये रहा आपका त्रय त्रिशूल, ये ही संयुक्त व्यंजन है। सवाल नंबर तेरह देखिए, किस क्रमांक में सघोष व्यंजन है? प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण, इसके साथ साथ में ये रे ले वे और इसके साथ साथ में है, ये आता है। तो यहाँ तेरह नंबर पे आप लोग विचार करोगे तो मैंने एक लाइन बोली है ये रे ले और वे, और इस हिसाब से देखें तो ये और रे ऑप्शन में दे रखे हैं, तो ये और रे ये आपके सघोष, यानी जिनको बोलने में स्वर तंत्रियों में गूंज उत्पन्न होती हो, वाइब्रेट उत्पन्न होता हो, वो सघोष व्यंजन होते हैं दोस्त। चौदह नंबर में देखते हैं न जो है व्यंजन का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? न का मूर्धा और नासिका, ओष्ठ और नासिका, कंठ और नासिका या वृत्तस्य और नासिका। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो मैंने आप लोग को वृत्तस्य व्यंजन बनाए थे, उसमें मैंने आप लोग को लिखवाया था स जय रे से जय रे ले और न, यानी सचरे ले न, ठीक है ना। तो एक तो वृत्तस्य हो गया न, और एक नासिका में आता है। नासिका यानी प्रत्येक वर्ग का जो पंचमा अक्षर होता है उसे नासिक्य की कैटेगरी में हम लोग रखते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ आपका बिल्कुल राइट आंसर है डी। आगे बढ़ते हैं, वर्णमाला में कुल कितने वर्ण हैं? अगर कुल लिपि पूछे या कुल वर्ण लिपि पूछे, कुल वर्ण पूछे तो आप लोग 52 लगाइएगा। जिसमें अगर मैं बात करता हूँ मूल रूप से स्वर कितने हैं, 11, मूल रूप से व्यंजन की बात करूँ तो 33 है। आगे बढ़ते हैं, किस क्रमांक में वृत्तमुखी स्वर नहीं है? वृत्तमुखी का मतलब जिनको बोलने में वॉइस गोल हो जाती हो, है ना। तो वृत्त नहीं है तो ये आवृत्त मुख होगी, आवृत्तमुखी होगा, क्योंकि ये मुख आकृति के आधार पर स्वर के भेद होते हैं, एक आवृतमुखी एक वृत्तमुखी। वृत्तमुखी की मैं बात करता हूं तो वृत्तमुखी कौन-कौन से होते हैं जिनको बोलने में वॉइस गोल हो जाती है, ओ उ, है ना, और ये आपका ओ और ये आपका औ और ये टॉफी वाला, ये भी आ भी इसी में आता है। दूसरा मैं बात करता हूं दोस्त आवृतमुखी की, तो आवृतमुखी अर्थात जिनको बोलने में आपकी जो मुख की आकृति है वो गोल ना हो, तो इसमें आ, आइए ऋषि जी, ए आ, है ना, ई ई बड़ी ई, ठीक है ना, ए, ये वाला ए और ये रैसे ऋषि, ये आवृत होता है। तो वृत्तमुखी स्वर कौन सा नहीं है, जरा मिलाओ। तो ये भी है वृत्तमुखी, ये भी है, ठीक है, ये भी है, आ ही नहीं है। तो D option is the right answer, ठीक है ना भैया। इस प्रकार से पकड़ सकते हैं, इस प्रकार से पकड़ सकते हैं वृत्तमुखी और आवृत्तमुखी को, ठीक है। क्लियर पहचान लिया आपने? आ नहीं है, ए आइए ऋषि जी, तो आवृतमुखी होता है। वृत्तमुखी सारे आपको मैंने मिलवा दिए। चलिए सवाल नंबर अब आते हैं हम लोग सत्रह पे, ठीक है। सत्रह नंबर देखो जरा, किस क्रमांक में पश्च स्वर है? पश्च स्वर किस क्रमांक में है, मुझे ये बताइए आप लोग। ये जिव्या के आड़ी स्थिति के आधार पे, जीव की सक्रियता के आधार पे, है ना भाई। ये जो भेद होते हैं स्वर के तीन होते हैं, एक होता है दोस्त अग्र, एक होता है मध्य और दूसरा हो, तीसरा होता है पश्च। ये याद रखो पश्च। अगर मैं अग्र की बात करता हूं तो अग्र में आपके आते हैं कौन कौन सा, तो अग्र में आता है ई, ठीक है ना, ई, ई, ए, ए और ऋषि, है ना, अग्र ये, ये ट्रिक आपको याद होगी। मध्य में आता है ए, पश्चिम में, पश्चिम में बचे हुए सभी आ गए, आ, उ, बड़ा उ, ओ, ओ के साथ साथ में ये दो मात्रा वाला और एक आगे टॉफी वाला ये वाला। तो पश्च स्वर कौन सा है, पश्च स्वर पहचानिए कौन सा है। तो देखिए ई तो आ गया आपका किसमें, ई, ई दोनों ये अग्र में आ गई, अग्र में, है ना, और ये जो उ है ये बिल्कुल आपका राइट बन रहा है, ठीक है। ये ए और ये ए, ये अग्र में आ गए। क्लियर हो गया भाई। आगे बढ़िए, छत्रक त्रिशूल और ज्ञानी ये क्या है? छत्रक त्रिशूल ज्ञानी ये क्या है? तो छत्रक त्रिशूल ज्ञानी दोस्त ये हैं आपके संयुक्त व्यंजन, याद रखना संयुक्त व्यंजन है छत्रक त्रिशूल ज्ञानी। आगे बढ़ते हैं, व्यंजन वर्गीकरण की दृष्टि से उच्चारण स्थान के आधार पर व और फ क्या हैं? तो व और फ क्या है? व और फ किस क्रमांक में या आते हैं दंत ओष्ठ्य में, याद रखना व और फ, वफ वर्फ रख दी दांतों पे। इस क्रमांक में अंतस्थ वर्ण नहीं है, तो ये रे ले वे, तो ये जो है है ना है, ये आपका अंत्यस्थ में नहीं आता। आगे इनमें से कौन सा स्त्रीलिंग नहीं है, है ना। रात हो रही है, शाम हो गई, आंखें खुल गईं, कलेवा ही नहीं है, तो 21 नंबर में आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, है ना। 21 नंबर में दोस्त ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर के रूप में माना जाएगा। क्लियर हो गया। 22 नंबर देखें, इनमें से किस शब्द का लिंग नहीं बदलता? तो देखिए चाचा का चाची हो जाएगा लिंग की बात, छात्र का छात्रा हो जाएगा, मामा का मामी हो जाएगा, साइकिल तो साइकिल ही रहेगी, याद रखो।
आगे इनमें से कौन सा शब्द है जिसका स्त्रीलिंग नहीं है? लिपि, लिपि हिंदी की लिपि देवनागरी है, है ना। पढ़ाई, मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता, है ना, ऐसे बोल सकते हो। स्त्रीलिंग पढ़ाई, समझ, मेरी समझ में नहीं आया, मेरी पढ़ाई छूट गई, मेरी लिपि समझ में नहीं आई, मेरा संघर्ष, ये रहा आपका स्त्रीलिंग। ये स्त्रीलिंग नहीं है, याद रखो तेईस में। चौबीस नंबर, इनमें से वह शब्द बताइए जिसका वचन अथवा लिंग किसी भी परिस्थिति में नहीं बदलेगा। आलसी बदल जाएगा, दिन का बदल जाएगा, पानी का कभी नहीं बदलेगा। वचन अथवा लिंग बदल जाएगा, ठीक है ना, आलसी बदल सकता है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से पुल्लिंग शब्द बताइए। मेरी उम्मीद, है ना, बेकरी, मेरा बचपन, मेरी आशा, मेरा बचपन, मेरा से बना बचपन है यहाँ पे पुल्लिंग। पच्चीस का डी बिल्कुल राइट है दोस्त। छब्बीस नंबर क्वेश्चन करते हैं, निम्न में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? अकर्मक क्रिया, चिड़िया दाना चुग रही है। देखिए चिड़िया क्या चुग रही है? दाना। पशु कहाँ चल रहे हैं? मैदान में चल रहे हैं, है ना। क्या कर रहे हैं पशु? चल रहे हैं, कहाँ पे? मैदान में, ठीक है। पक्षी उड़ रहे हैं, सिंपल पकड़ लिया, पक्षी क्या कर रहे हैं? उड़ रहे हैं। कर्म तो है नहीं, कहाँ पे? ये नहीं है इसमें, तो तीसरा नंबर अकर्मक क्रिया है। आगे, कुसुम शाम को घर गई, इस वाक्य में कौन सा काल है? शाम को घर गई। अब यहां देखो हेल्पिंग वर्ब है कोई नहीं, तो मैंने आपको लिखवाया था ई, गई, इस प्रकार से अगर कभी आप लोगों को हेल्पिंग वर्ब ना मिले किसी सेंटेंस के पीछे, सामान्य भूत होता है, याद रखना ये चीज़। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग, है ना, उभरकर, भयंकर, करती हुई के रूप में, तो निम्नलिखित में से पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग होता है किस रूप में होता है? तो याद रखना उभरकर, उभरकर, याद रखना उभरकर, ठीक है ना, पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग उभरकर में, ठीक है ना, उभरकर। आगे बढ़ते हैं, तुमने पढ़ाई की होती तो ऐसे दिन नहीं देखने पड़ते, ये वाक्य किस काल का है? पढ़ाई की होती, की नहीं है, ये हेतु हेतु मत भूत का एग्जाम्पल हो जाएगा। पढ़ाई की होती, है ना, तुम पढ़ाई करोगे तो ये हेतु हेतु मत भविष्य का हो जाएगा। भूतकाल के भेद कितने होते हैं? भूतकाल के भेद होते हैं छः, वर्तमान काल के पाँच, ये पाँच सौ तिरसठ आप लोग याद रखिएगा, पाँच सौ तिरसठ, ठीक है ना। वर्तमान के भेद पाँच, भूतकाल के भेद छः, भविष्य काल के भेद तीन और काल के भेद तीन, है ना। काल का शाब्दिक अर्थ समय। आगे, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया नहीं है? वह कहाँ रहते हैं? तीस नंबर, ठीक है भाई, ये तो अकर्मक का है, कर्म ही नहीं है इसमें। मैं उदयपुर पहुंच गया, ठीक है, इसमें भी कर्म नहीं है, है ना, तो ये अकर्मक ही है। माली ने पके आम तोड़े, कैसे आम तोड़े? पके हुए आम तोड़ना कर्म हो गया, यही नहीं है भाई, ये सकर्मक है।
आगे बढ़ते हैं, जिस वाक्य में क्रिया का सीधा फल कर्ता पर पड़ता है, तो याद रखना जिस वाक्य में सीधा फल कर्ता पर पड़ता है वो क्रिया अकर्मक होती है, और जहां कर्म पर पड़ता है दोस्त वो सकर्मक होती है, है ना। ये अकर्मक है, सीधा फल कर्ता पर पड़ रहा है। इकतीस नंबर में डी विकल्प राइट। बत्तीस नंबर क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित भाववाचक संज्ञा शब्दों में से बनाए गए क्रिया पदों का सही विकल्प कौन सा है? क्रिया तो देखिए भैया, लिखावट लिखना से बना हुआ है, लिखना से लिखावट, ये ही बिल्कुल राइट है। भाववाचक संज्ञा, पहले भाववाचक संज्ञा फिर आएगी क्रिया, तो लिखावट भाववाचक संज्ञा लिखना से बना हुआ है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन करते हैं, किस क्रम में सकर्मक क्रिया नहीं है, यानी सकर्मक क्रिया नहीं है, जहां पे कर्म मौजूद नहीं है। अच्छा, सोहन ने क्या खाई? रोटी खाई, रोटी खाना कर्म हो गया, है ना। महेंद्र ने पाठ पढ़ा, पाठ पढ़ना कर्म हो गया, है ना। उसने किसको बुलाया? किसको बुलाया? कृष्ण को बुलाया, कृष्ण को बुलाना कर्म हो गया। रणधीर बहुत देर से टहल रहा है, तो यहाँ पर सकर्मक क्रिया नहीं है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन में करते हैं, किस क्रम में संरचना की दृष्टि से क्रिया का भेद नहीं है? चौंतीस नंबर सवाल इंपॉर्टेंट है, है ना। जरा बताइए किस क्रम में संरचना की दृष्टि से क्रिया का भेद नहीं है? देखिए नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त क्रिया, ये सकर्मक क्रिया कहाँ से आ गया? ये ही नहीं है, याद रखना, ठीक है भैया। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद, सकर्मक और अकर्मक। तो गोविंद ने राम को जगाया, कौन सी क्रिया है? गोविंद ने राम को जगाया, प्रेरणार्थक क्रिया है, है ना। प्रथम प्रेरणार्थक गोविंद ने राम को जगाया और जगवाया, गोविंद ने राम को जगवाया तो द्वितीय प्रेरणार्थक हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, सकर्मक क्रिया के लिए सही क्रमांक बताइए। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कौन सा है? पानी में रस्सी ऐंठती है, नौकर रस्सी ऐंठ रहा है, बालक रस्सी को खेलते हैं, है ना। तो यहाँ सकर्मक क्रिया के लिए सही क्रमांक कौन सा है? सही क्रमांक नौकर क्या ऐंठ रहा है? रस्सी ऐंठ रहा है, ये ही है, याद रखना, ठीक है ना भैया, याद रखो सकर्मक क्रिया कर्म करने वाला मौजूद। आगे देखिए क्रिया के कितने प्रकार होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्रिया के दो प्रकार, सकर्मक और अकर्मक होते हैं दोस्त। आगे किस क्रमांक में अकर्मक क्रिया नहीं है? अड़तीस नंबर सवाल, अकर्मक क्रिया। वह कहाँ दौड़ता है? पार्क में दौड़ना कर्म हो गया, अड़तीस नंबर बिल्कुल राइट, ठीक है भैया। अकर्मक क्रिया नहीं है ये पूछ रहा है, तो पार्क में दौड़ता है, दौड़ना कोई पार्क में, पार्क कोई कर्म तो है नहीं भाई, तो ये अकर्मक हो गया इसमें। वह अपना सिर खुजलाता है, है ना, अपना सिर खुजलाता है, ठीक है। वह प्रतिदिन क्या करने जाता है? पढ़ने जाता है, पढ़ने जाता है, ठीक है। उसका सिर खुजलाता है, अपना सिर खुजलाता है, है ना। तो यहाँ अड़तीस नंबर का राइट आंसर उसने किया किया है, उसने किया है वह अपना सिर, किसका सिर? अपना सिर खुजलाता है, ठीक है ना भैया, याद रखना है चीज़।
अब आप लोग कहोगे वह प्रतिदिन जाता है, क्या करने, पढ़ने जाता है, वह प्रतिदिन पढ़ने जाता है, लेकिन आंसर इसने ये किया है। अगर इसको किसी क्वेश्चन मतलब इसको, इस क्वेश्चन में किसी को डाउट है तो वो कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा, ठीक है ना भैया, मैं अगली वीडियो में शामिल करने की कोशिश करूंगा। अकर्मक क्रिया के कितने भेद होते हैं, सवाल नंबर उनतालीस है ना, तो उनतालीस नंबर क्वेश्चन बताइए, अकर्मक क्रिया के कितने भेद होते हैं। तो देखिए अकॉर्डिंग टू द आंसर मैं देखूं तो एक एग्जाम में आंसर किया हुआ है इसका थ्री। अकर्मक क्रिया के तीन भेद होते हैं, अब मुझे वो नहीं पता कौन कौन से भेद होते हैं, लेकिन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है वहाँ पर आंसर था इसका तीन। आगे देखिए कर्म के आधार पर क्रिया के भेद, तो कर्म के आधार पर क्रिया के भेद होते हैं दो, कौन कौन सा, एक अकर्मक एक सकर्मक। अगला देखिए निम्नलिखित में से कौन अव्यय का प्रकार नहीं है। अव्यय तो देखिए कौन सा क्रिया विशेषण भी है, संबंध बोधक भी, समुच्चय बोधक भी, ये संज्ञा विशेषण नहीं है, याद रखना। इकतालीस में ए राइट हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, सार्वनामिक विशेषण का उपयुक्त उदाहरण कौन सा है। सार्वनामिक विशेषण, पहले सर्वनाम वर्ड आएगा, फिर नाम आएगा किसी का यानी संज्ञा आएगी, पहले आएगा सर्वनाम, फिर आएगा संज्ञा वर्ड और फिर आएगी विशेषता, सर्वनाम। तो कौन सा हो सकता है बयालीस नंबर में? तो बयालीस में देखो वह आदमी, यानी पहले सर्वनाम फिर आदमी संज्ञा है ना, फिर हंसता है, फिर बता रहा है कि हंसता, हंसना यानी कि एक, एक तरीके से यहाँ उसकी विशेषता भी प्रकट कर रहा है, ठीक ना, याद रखना काला कुत्ता भौंक रहा है। तो ये आपको ट्रिक फॉलो करनी है, पहले सर्वनाम आएगा फिर संज्ञा और फिर आएगी उसकी विशेषता कि वह आदमी, उसकी विशेषता है कि वो हंसता है। अगला देखिए, अपराधी ने सारी बातें साफ साफ कह दी हैं, साफ साफ अव्यय है कौन सा, साफ साफ कौन सा अव्यय है, तो क्रिया विशेषण में भी रीतिवाचक है। तैंतालीस नंबर में यहाँ पे आपका सी राइट है। चवालीस नंबर, व्याकरणिक कोटियों से अप्रभावित रहता है, यानी जिसका पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता तो अव्यय है, व्याकरणिक कोटियों से अप्रभावित रहता है अव्यय। आगे पैंतालीस नंबर, अर्थ के विचार में संज्ञा के कितने भेद होते हैं। अगर आपसे संज्ञा के भेद पूछे पांच, अर्थ प्रयोग के आधार पर प्राचीन मान्यता के आधार पर संज्ञा के भेद पूछे तो भी पांच, व्यक्ति, जाति, भाव, समूह और द्रव्य। जातिवाचक के दो उपभेद है ना भाई, द्रव्य और समूह होते हैं। जातिवाचक संज्ञा नहीं है, किसमें नहीं है, तो यहाँ आपका जातिवाचक जो संज्ञा है वो किसमें नहीं है, पुस्तक में है जातिवाचक, ठीक है ना। लकड़ी, तो आप लोगों से पूछ सकता है इसमें देखिए जातिवाचक संज्ञा है, जातिवाचक संज्ञा किसमें है, इस क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक है। जातिवाचक देखिए लोहा, ये तो आपका मटेरियल में चला जाएगा, ये सब जो है ये भाववाचक में चली जाएगी। लकड़ी भी आप लोग एक प्रकार से मटेरियल में फेंक सकते तो यहाँ पे पुस्तक बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पुस्तक में जातिवाचक संज्ञा होती है, इसको ऐसे राइट कर लेना क्वेश्चन को। सैंतालीस नंबर देखिए, विशेषण से भाववाचक बनने वाला शब्द कौन सा है? खेलता, शिष्ट से बना हुआ है शिष्टता, ये है, याद रखो। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, भाववाचक संज्ञा से निर्मित विशेषण, भाववाचक से विशेषण बताओ, है ना। तो प्रेम से बना हुआ है प्यारा, तो प्रेम से बना हुआ है प्यारा, प्रेम भाववाचक संज्ञा, प्यारा विशेषण है, याद रखो, ठीक है भैया। उनचास नंबर क्वेश्चन, नाम धातु क्रिया नहीं बनती, तो नाम धातु किससे नहीं बनती? नाम धातु जो होती है वो क्रिया से नहीं बनती, है ना भाई। संज्ञा से बन जाती है, सर्वनाम से भी, है ना भाई, विशेषण से भी, क्रिया से नहीं बनती नाम धातु, याद रखना। आगे सामने जो बड़ा महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है, इसमें कौन सा है? सर्वनाम है। तो देखिए यहाँ पे सामने जो बड़ा महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है, तो मेरा है तो निश्चयवाचक सर्वनाम है, वो निश्चय है बात की वो मेरा है, तो डी ऑप्शन राइट है। टॉप फिफ्टी थे जो क्वेश्चन में, किसी को कोई डाउट है तो वो आप लोग कमेंट करके मुझे जरूर बता दीजिएगा, क्योंकि समय का थोड़ा अभाव था। ये वीडियो मैंने बिल्कुल बहुत प्रॉपर, है ना, इस वीडियो के टाइम के जो वीडियो टाइम का होता है हमारा, जिस टाइम फिक्स होता है उस टाइम से पाँच मिनट पहले ही रिकॉर्ड किया है, इसलिए मैं आपका जो डाउट था वो क्लियर नहीं कर पाया हूँ इसमें। जय हिंद।